नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल धनराज शॉर्ट हैंड अकैडमी स्टैनो क्लासेज में दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है दैनिक जागरन संपात किये कानून का राज दिनांक 23 जुलाई 2020 गती 80 शब्द प्रति मिनट डिक्टेशन स्टार्ट होगी पांच सेकंड बाद स्टार्ट दुर्दात अपराधी विकास दूबे के हाथों आठ पुलिस कर्मियों के मारे जाने और फिर पुलिस मुठभेड में खुद उसकी मौत के मामले की सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने संबंधित जाँच आयोग का नए सिरे से गठन कर दिया विराम अब इस आयोग में सुप्रीम कोर्ट के सेवा निवरत न्यायधीश भी होंगे और वही उसकी अध्यक्षता करेंगे विराम इस आयोग की और से इसकी भी जाँच की जाएगी की आखिर साथ से अधिक आपराधिक मामलों का सामना करने के बाद भी विकास दूबे जमानत हासिल करने में कैसे समर्थ हो गया प्रश्नवाचक यह आयोग किसी भी नतीजे पर पहुंचे यह किसी से छिपा नहीं की ऐसे न जाने कितने कुख्यात अपराधी हैं जो विकास दूबे की तरहे जमानत पाने या फिर पैरोल हासिल करने में समर्थ रहते हैं विराम क्या आवश्यक्ता इसकी नहीं कि उन कारणों की तहे तक जाकर उनका निवारण किया जाए जिनके चलते ऐसा होता है प्रश्नवाचक यह कारण अबूज अज्यात नहीं है विराम सबको पता है कि अपराधी माफिया तत्व विवस्था की खामी का जमकर लाब उठा रहे हैं विराम नकेवल उनके मामलों की सुनवाई बेहद धीमी गती से होती है बलकि उनके खिलाफ गवाह और सुबूत भी मुश्किल से मिलते हैं विराम उन्हें जमानत भी बहुत आसानी से मिल जाती है जब ऐसा होता है तो वे और अधिक दुसाहसी हो जाते हैं ऐसे अपराधी या तो राजनितिक संरक्षन हासिल कर लेते हैं या फिर खुद ही राजनीती में सक्रिय हो जाते हैं विराम इससे केवल कानून का मजाक ही नहीं उड़ता बलकि राजनीती भी दूशित होती है विराम सबसे खतरनाक खराब बात यह होती है कि आम लोगों का कानून के राज के प्रती भरोसा डिगता है विराम पैरा यह है पहली बार नहीं है जब सुप्रीम कोर्ट ने किसी पुलिस मुटभेड का संग्यान लिया हो विराम ऐसे मामलों की गिंती करना कठिन है जो सुप्रीम कोर्ट तक पहुँचे विराम इसके बावजूद हालात जस के तस है और कभी कभी तो ऐसा लगता है कि पहले के मुकाबले और खराब ही हो रहे है विराम इसका एक बड़ा कारण पुलिस सुधारों से इनकार भी है विराम गाजियाबाद में गुंडों द्वारा एक पत्रकार की हत्या यही बताती है कि पुलिस की कारिय शैली से किस तरह अपराधी तत्व बेलगाम हो रहे है प्रश्नवाचक्चन इससे बड़ी विडंबना और कोई नहीं की न तो पुलिस सुधारों की दिशा में सही तरह आगे बड़ा जा रहा है और नहीं आपराधिक न्याय तंत्र को सुधारने के मामले में विराम सुप्रीम कोट इससे अनभिग्य नहीं हो सकता कि पुलिस सुधार संबंदी उसके आदेशों पर अमल नहीं हो सका है और अदालतों में तारीक पर तारीक का सिलसिला कायम है विराम चूंकि सक्षम व्यवस्ता का अभाव अव्यवस्ता ही पैदा करता है इसलिए सुप्रीम कोट को उसमें समग्र सुधार के लिए सक्रिय होना चाहिए विराम आशा करते हैं आप सभी को डिक्टिशन पसंद आई होगी तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलें धन्यवाद